हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ की मैथ्स का जो सेवन्थ चैप्टर है coordinate geometry, उसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, find the perpendicular distance of A point from the Y axis. तो अगर मैं ये पॉइंट, ठीक है, अगर ग्राफ पर प्लॉट करूँ तो किस तरीके से करेंगे, जैसे ये हमारा हो गया एक्स एक्सिस और ये हो गया हमारा वाई एक्सिस, ठीक है, और ये हमारा ओरिजिन ज़ीरो। तो ए हमारा है फाइव और ट्वेल्व, तो एक्स कोऑर्डिनेट हमारा फाइव है और वाई कोऑर्डिनेट हमारा ट्वेल्व है। तो एक्स कोऑर्डिनेट हमारा फाइव यहीं कहीं आएगा, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, और जो है वाई कोऑर्डिनेट हमारा ट्वेल्व ऊपर रहेगा, जैसे वन टू ऐसे करते हुए हमारा माना कि यहाँ पर ट्वेल्व है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट प्लॉट होगा ये होगा हमारा इधर कहीं, ठीक है। ये जो पॉइंट आएगा हमारा ये ए पॉइंट होगा फाइव और ट्वेल्व। लेकिन हमें पूछा क्या है, फाइंड करना है perpendicular distance of A from the Y axis. Y axis तो हमारी ये वाली है वर्टिकल लाइन, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास ये डिस्टेंस कितना होगा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारा ये होता है, ठीक है। तो जितना हमारा एक्स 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 कोऑर्डिनेट का डिस्टेंस होगा उतना ही इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा। तो यहाँ से यहाँ तक का कितना है, फाइव यूनिट है, कितना है, फाइव यूनिट है, ठीक है। ओरिजिन से यहाँ तक कितना है, फाइव यूनिट। तो इसका जो आंसर होगा वो आ जाएगा फाइव यूनिट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है find the distance of point P, ठीक है। एक पी पॉइंट है हमारे पास एक्स वाई, इसका डिस्टेंस हमें फाइंड करना है ओरिजिन से। ओरिजिन हमारे पास है, क्यू पॉइंट ले लिया जीरो जीरो, ठीक है। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है तो हम distance formula लगा देंगे, P Q is equal to under root, distance formula हमारा होता है X two minus X one का square plus Y two minus Y one का स्क्वायर। तो यहाँ हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्स टू हमारा ज़ीरो है तो ज़ीरो माइनस एक्स का square plus zero minus Y का स्क्वायर। तो यहाँ पर बचा क्या हमारे पास, X square plus Y square, ठीक है। तो यही हमारा ओरिजिन से इसका डिस्टेंस होगा। ये क्वेश्चन दो हज़ार अठारह के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारे पास है find the coordinates of a point A on Y axis at a distance of four unit from X axis and below it. तो यहाँ पर अगर मैं ग्राफ प्लॉट करूँ कार्टेशियन प्लेन, ये हमारा एक्स एक्सिस हो जाएगा, ठीक है, और ये हमारा वाई एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। अब पूछा क्या है इसमें, find the Coordinate of a point A on Y axis, जो पॉइंट ए है वो वाई एक्सिस पर है, ठीक है, और कितने डिस्टेंस पे, फोर यूनिट के डिस्टेंस पे। तो हमारा ये ओरिजिन हो गया, ठीक है। अब फोर यूनिट हमारा ऊपर भी हो सकता है, ठीक है, और नीचे भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ बोला क्या है, from X axis and below it, और जो क्या है वो इस एक्स एक्सिस से नीचे होगा, ठीक है। तो हमारे पास ये जो पॉइंट आएगा, ठीक है, तो ये होगा हमारा ज़ीरो माइनस फोर, तो ये हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा, ये हमारा ए कोऑर्डिनेट होगा। अगला क्वेश्चन बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the point P divides the line segment joining the point A and B in the ratio one is to two, then what is the value of K। तो यहाँ पर हमें जो ए पॉइंट है वो टू माइनस टू दे रखा है, और जो बी पॉइंट है, बी पॉइंट हमारे पास है माइनस सेवन और फोर है, और जो पी पॉइंट आ रहा है वो के ज़ीरो है, ठीक है। वाई कोऑर्डिनेट तो हमें पता है ज़ीरो है, एक्स कोऑर्डिनेट हमें नहीं पता है, ठीक है, और रेशो भी हमें पता है क्या है, वन इज टू टू का है, ठीक है। तो ये एम वन हो गया हमारा और ये एम टू हो गया, और यहाँ पर हमें एक्स वन भी पता है, वाई वन भी पता है, एक्स टू भी पता है और वाई टू भी पता है, ठीक है। तो हमें निकालना है एक्स कोऑर्डिनेट, के की वैल्यू निकालनी है। तो जो एक्स कोऑर्डिनेट है उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M one X two plus M two X one divided by M one plus M two. तो यहाँ पर जो है के की वैल्यू हमारे पास एक्स की जगह हमारे पास किया जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास एम वन हमारा कितना है, वन है, into X two, X two हमारा माइनस सेवन हो गया, प्लस एम टू हमारा टू है और एक्स वन हमारा टू है, डिवाइडेड बाय ये कितना हो जाएगा वन प्लस टू, तो कितना हो जाएगा ये minus seven plus four by three. तो के की वैल्यू जो आ गई माइनस थ्री बाय थ्री आ रही है, जो होता है हमारा माइनस वन के इक्वल। तो के की वैल्यू जो होगी इस क्वेश्चन में माइनस वन होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, if A is the mid point of the line segment joining the point Q and R, then what is the value of M. अब हमारे पास क्यू दे रखा है माइनस सिक्स और सेवन, ठीक है, और जो है आर पॉइंट है वो है माइनस टू एंड थ्री, और इसका बोला है मिड पॉइंट, मिड पॉइंट जो है ए वो दे रखा है M by three comma five. अब यहाँ पर हम मिड पॉइंट फार्मूला अप्लाई कर लेंगे, ये हमारा X one Y one X two Y two. तो जो मिड पॉइंट फार्मूला होता है, ठीक है, तो मिड पॉइंट हमारा ए है, तो M by three comma five कैसे निकलेगा, X one plus X two divided by two, y one plus y two divided by two, ठीक है। तो यहाँ पर हमें तो m की वैल्यू निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को ही कंपेयर करेंगे, ठीक है, x कोऑर्डिनेट को। तो x कोऑर्डिनेट यहाँ पर m बाय थ्री है, यहाँ पर एक्स वन हमारा कितना हो गया माइनस सिक्स, एक्स टू हमारा माइनस टू अपॉन में टू, तो m अपॉन में थ्री इज इक्वल टू कितना हो जाएगा माइनस एट बाय टू, जो कि हो गया हमारे पास माइनस का फोर। तो m की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई है यहाँ पर, m by three is equal to minus four है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो m की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस का ट्वेल्व, m की वैल्यू हमारे पास माइनस ट्वेल्व हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है what is the distance of point P from x axis. तो यहाँ पर बोला है ये जो पॉइंट P है एक्स एक्सिस पे कितना दूरी होगा। तो अगर मैं इसको प्लॉट करके बताऊँ, ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ठीक है, ये ज़ीरो है, one two three four, one two three four. अगर ये पॉइंट अगर मैं प्लॉट करूँ यहाँ पर तो एक्स कोऑर्डिनेट हमारा थ्री है और वाई कोऑर्डिनेट फोर है प्लस का, तो ऊपर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो पॉइंट P है ये यहाँ पर प्लॉट होगा। हमें पूछा गया what is the distance of a point P from the x axis, तो एक्स एक्सिस से ये कितनी दूरी पर होगा, तो ये कितनी दूरी पर है, जितना वाई कोऑर्डिनेट है, फोर यूनिट, फोर यूनिट की दूरी पर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Find the coordinate of point A where A B is the diameter of a circle whose centre is two minus three and B is the one and four. तो देखिए अगर मैं यहाँ पर सर्कल ड्रॉ करूँ, ये हमारा सर्कल है, ठीक है। अब यहाँ पर जो डायमीटर है सेंटर से पास होता है, सेंटर हमारा ये हो गया और ए और ये बी। अब ए के हमें कोऑर्डिनेट नहीं पता, इसको मैंने एक्स वाई ले लिया। सेंटर जो है हमारा ओ, ये हमें दे रखा है टू माइनस थ्री और बी कोऑर्डिनेट जो है वो वन और फोर है, ठीक है। हमें बताना है कि ए के कोऑर्डिनेट क्या होंगे। तो देखिए सेंटर हमारा मिड पॉइंट ही है ए और बी का, ठीक है। तो जो है मिड पॉइंट फार्मूला अगर हम अप्लाई करेंगे, मिड पॉइंट फार्मूला वो क्या होता है मिड पॉइंट निकालने का, x one plus x two upon में two, y one plus y two upon में टू, ठीक है। मिड पॉइंट का फॉर्मूला ये होता है और मिड पॉइंट हमें दे रखा है two minus three, x one कितना है एक्स है, प्लस एक्स टू हमारा वन है अपॉन में टू, y plus four upon में टू। अब दोनों को कंपेयर करूं x कोऑर्डिनेट को तो two equal to x plus one upon में टू, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो x plus one equal to four हो जाएगा। इससे हमारी जो x की वैल्यू है वो कितनी हो गई, फोर माइनस वन थ्री हो जाएगी। X की वैल्यू थ्री हो गई। ऐसी y कोऑर्डिनेट को कंपेयर करेंगे, minus three y plus four upon में टू, क्रॉस मल्टीप्लाई तो y plus four equal to minus six, तो इधर जाएगा तो y की वैल्यू हमारी माइनस टेन हो जाएगी। ठीक है, y कोऑर्डिनेट ये हो गया। तो जो a कोऑर्डिनेट हमें निकालना था वो क्या होगा, वो हो जाएगा हमारा थ्री माइनस टेन। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है 2019 के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। अगला है find the distance between the point. हमें ये पॉइंट दे रखा है, हमें इन दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है, क्या होगा। ठीक है, तो ए पॉइंट जो है हमारा वो है a cos theta plus b sine theta comma zero. ये हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है और ये हमारा वाई कोऑर्डिनेट, तो ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया। ऐसे ही बी जो दे रखा है वो क्या है, zero a sine theta minus b cos theta. ठीक है, ये हमारा एक्स टू कोऑर्डिनेट, ये वाई टू कोऑर्डिनेट। हमें इन दोनों का डिस्टेंस निकालना है, तो ए बी जो है वो होता है under root x two minus x one का स्क्वायर, तो zero minus a cos theta plus b, ये भी माइनस हो जाएगा, ठीक है, साइन थीटा इसका स्क्वायर प्लस वाई टू हमारा है a sine theta minus b cos theta और माइनस का ज़ीरो इसका होल स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर अप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा a square cos square theta, अब दोनों माइनस है तो ये प्लस का ही लगेगा, plus b square sine square theta plus two a b sine theta cos theta plus, यहाँ ये पूरा स्क्वायर रूट के अंदर चल रहा है अभी हमारा। ठीक है, ऐसे यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा a square sine square theta plus b square cos square theta minus two a b sine theta cos theta. तो इससे तो ये कैंसिल हो गया। अब देखिए यहाँ पर ए स्क्वायर और ए स्क्वायर इसमें कॉमन आ रहा है और इसमें और इसमें बी स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो हमारे पास क्या बचेगा, यहाँ पर कॉमन लेंगे तो ए स्क्वायर कॉमन लिया तो sine square theta plus cos square theta, ऐसी अगले में बी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो sine square theta plus cos square theta. ठीक है, तो इसकी वैल्यू हमारी वन होती है sine square theta plus cos square theta, तो हमारे पास बचेगा under root a square plus b square. अगला है Find the ratio in which x axis divide the line segment joining A and B. तो ए पॉइंट हमारे पास है टू माइनस थ्री और बी पॉइंट हमारे पास है फाइव सिक्स, ठीक है। हमें यहाँ पर बोला है find the ratio in which the x axis, यहाँ पर जो है एक्स एक्सिस पर कट कर रहा है तो ये जो पी पॉइंट होगा एक्स एक्सिस पे है तो हमारा एक्स कॉमा ज़ीरो होगा, ठीक है। अब जो है रेशो निकालने के लिए हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे जो रेशो है हमारा वो क्या है, के इज टू वन है, ठीक है, के इज टू वन है। तो हमारे पास जो है सेक्शन फार्मूला अप्लाई करेंगे तो एम वन एक्स टू, ठीक है, पी एक्स वाई निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है M one X two plus M two X one upon में M one plus M two, ऐसे ही M one Y two plus M two Y one upon में M one plus M two, ठीक है। ये फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे तो पी ही जो है हमारे पास एक्स कॉमा ज़ीरो दे रखा है, तो यहाँ पर ठीक है एम हमारा कितना है, के है, ये हमारा एम वन हो गया, ये एम टू हो गया, एक्स टू हमारा फाइव है तो फाइव के प्लस टू अपॉन में के plus one, M one K Y two six, तो सिक्स के माइनस थ्री अपॉन में के प्लस वन। अब के की वैल्यू निकालनी है तो हमारे पास जो है वाई कोऑर्डिनेट तो ज़ीरो दे रखा है, तो दोनों को कंपेयर करेंगे वाई कोऑर्डिनेट को, तो six minus, six K minus three upon में K plus one equal to zero, तो six K minus three equal to zero, तो के की वैल्यू जो है वो कितनी आ गई, थ्री बाय सिक्स, कैंसिल करा तो वन इज टू टू, तो जो रेशो होगा हमारा, हमें रेशो ही निकालना था तो वन इज टू टू का रेशो होगा, रेशो होगा वन इज टू टू का, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है what is the distance of the point this from the X axis, तो एक्स एक्सिस से ये वाला पॉइंट कितना डिस्टेंस पे होगा, तो इसको अच्छी तरीके से समझने के लिए हम इसको प्लॉट करके देख लेते हैं। ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ठीक है, ये ज़ीरो। अब हमारे पास जो है ये one two three, one two three, minus one, minus two, minus three, minus four, minus one, minus two, minus three और ये माइनस का फोर। तो एक्स कोऑर्डिनेट माइनस थ्री है, ये हो गया, वाई कोऑर्डिनेट माइनस का फोर है, तो यहाँ से जाएगा माइनस के फोर तक, ठीक है। तो ये हमारा पॉइंट आएगा जो P है माइनस थ्री और माइनस फोर आएगा। हमें पूछा है what is the distance of the point P from the X axis, तो एक्स एक्सिस से ये कितनी दूरी पर है, तो यहाँ से यहाँ तक का कितना है, फोर यूनिट है, ठीक है, तो फोर यूनिट की दूरी पर होगा या डिस्टेंस इतना होगा, ठीक है।
अगला है if the point P divide the line segment joining the point A and B in the ratio three is to one, then what is the value of Y. तो यहाँ पर सेक्शन फार्मूला अप्लाई होगा। ए हमारा सिक्स फाइव है, बी जो है हमारा फोर वाई है, ठीक है, और जो इसको डिवाइड कर रहा है पॉइंट पी वो सिक्स टू है, ठीक है। तो रेशो भी हमें दे रखा है, रेशो हमारा थ्री इज टू वन का है, तो एम वन एम टू, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सेक्शन फार्मूला अप्लाई करेंगे यहाँ पर। तो हमारा वाई कोऑर्डिनेट ही मिसिंग है तो वाई वाला लगा लेते हैं। तो वाई होता है हमारा M one Y two plus M two Y one upon में M one plus M two. Y coordinate जो हमारे पास गिवन है वो टू गिवन है, ठीक है। एम वन हमारा थ्री है, वाई टू हमारा वाई है, और एम टू कितना है, एम टू हमारा वन है, इंटू वाई वन हमारा फाइव है, ठीक है। ये X one Y one X two Y two और डिवाइड में थ्री प्लस वन, तो ये आएगा two is equal to three Y plus five upon में फोर। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो हमारे पास आएगा three Y plus five is equal to eight. तो three Y is equal to three हो गया, तो वाई की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, वन होगी। तो वाई जो आ रहा है हमारा यहाँ पर वन आ रहा है। नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन हमारे पास है, if the centre of a circle is three five and the end point of the diameter is this and this, what is the value of Y. तो यहाँ पर बोला है सर्कल जो है उसका सेंटर हमें गिवन है, ठीक है, ये थ्री और फाइव है, और एंड पॉइंट ये हमने ए ले लिया है, ए हमें दे रखा है फोर सेवन और बी पॉइंट दे रखा है हमारा टू और वाई। तो हमें बताना है वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, ठीक है। वाई की वैल्यू बतानी तो मिड पॉइंट फार्मूला लगा देते हैं। तो ये हमारा जो है ओ मिड पॉइंट है, तो ओ जो है थ्री फाइव इक्वल टू होगा X one plus X two upon में two Y one plus Y two upon में टू के, ठीक है। तो यहाँ पर वैल्यू रखेंगे तो हमारा आ गया फोर प्लस टू अपॉन में two, seven plus Y upon two, ये हो जाएगा हमारा three seven plus Y upon two, और सेंटर हमें गिवन है थ्री फाइव, तो वाई कोऑर्डिनेट ये इसके इक्वल होगा, तो five is equal to seven plus Y by two. Solve करेंगे यहाँ पर तो वाई की वैल्यू कितनी हो रही है यहाँ पर, थ्री हो रही है, तो वाई की वैल्यू हमारी थ्री हो जाएगी यहाँ पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, अगला है if the distance between the point A and B is four five unit then what is the value of P. तो ए और बी का जो डिस्टेंस आ रहा है वो कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है। तो ए बी का अगर डिस्टेंस फॉर्मूला अप्लाई करें तो x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर वैल्यू रखूँ, ये तो फाइव यूनिट दे रखा है, एक्स टू कितना है वन है, तो वन माइनस फोर का square plus zero minus P का स्क्वायर। स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो ये हमारा फाइव का स्क्वायर और ये हमारा होल स्क्वायर हो जाएगा, तो ये पच्चीस हो गया बराबर वन माइनस फोर का स्क्वायर प्लस पी का स्क्वायर बचा, तो ये कितना हो जाएगा twenty five equal to nine plus P square. तो पी स्क्वायर आएगा हमारा पच्चीस माइनस नौ, तो पी स्क्वायर आ गया सोलह, तो पी की वैल्यू होगी plus minus under root sixteen, जो कि वैल्यू होती है फोर की, ठीक है। तो पी की वैल्यू हमारी हो सकती है प्लस माइनस फोर। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, what is the distance of the point this from the origin. तो ओरिजिन से बताना है इस पॉइंट का डिस्टेंस कितना होगा, ठीक है। ओरिजिन हमने बी पॉइंट ले लिया, जीरो जीरो होता है, ठीक है। तो डिस्टेंस फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे simply, A B is equal to under root x two हमारा जीरो माइनस ए प्लस का टू का square plus zero minus five का स्क्वायर, तो बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चवालीस, पच्चीस पाँच का पच्चीस हो गया, तो under root one sixty nine और वन सिक्सटी नाइन किसका होता है थर्टीन, तो इसका डिस्टेंस हो जाएगा थर्टीन यूनिट का। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, find the perimeter of the triangle with vertices this this and this. तो एक ट्राइंगल जो है इसके तीन वर्टिसेस हमें दे रखे हैं, ए दे रखा है ज़ीरो फोर, बी दे रखा है ज़ीरो ज़ीरो और सी दे रखा है थ्री ज़ीरो। हमें इसका पेरीमीटर निकालना है, ठीक है। तो perimeter sum of all side होता है, तो डिस्टेंस फॉर्मूले से हम सबसे पहले ए बी निकाल लेते हैं। तो ए बी निकालेंगे तो यहाँ डिस्टेंस फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, तो ज़ीरो माइनस ज़ीरो का स्क्वायर प्लस ज़ीरो माइनस फोर का स्क्वायर, तो ये तो हमारा आ जाएगा sixteen equal to four unit. A B का डिस्टेंस इतना आ गया। ऐसे बी और सी का निकाल लेते हैं इन दोनों का, ठीक है। तो यहाँ भी डिस्टेंस फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो ज़ीरो माइनस थ्री का square plus zero minus zero का स्क्वायर, तो अगर under root nine equal to three unit हो गया, ठीक है। अब हम निकाल लेते हैं ए और सी का डिस्टेंस, तो यहाँ डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे तो थ्री माइनस ज़ीरो का स्क्वायर प्लस ज़ीरो माइनस फोर का स्क्वायर, तो ये आएगा हमारा नाइन प्लस सिक्सटीन, तो ए सी हो गया हमारा अंडर रूट ट्वेंटी फाइव जो होता है फाइव यूनिट के, ठीक है। तो इसका जो पेरीमीटर है इसका जो पेरीमीटर है वो A B plus B C plus C A है। तो four plus three plus five equal to कितना हो गया, ट्वेल्व यूनिट इसका पेरीमीटर हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे हमारे चैप्टर सेवन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्जाम में पूछे गए थे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.